आठ बीस कहानी लेखन Story Writing. कहानी गद्य साहित्य की एक विधा है। यह बीती हुई घटना पर आधारित होती है। कहानी लिखते समय उसकी रोचकता पर विशेष ध्यान देना चाहिए। कहानी की भाषा सहज एवं सरल होनी चाहिए। यह आपके मनोरंजन तथा ज्ञानवर्धन हेतु कुछ कहानियां दी जा रही हैं। इन्हें पढ़कर आप भी ऐसी अन्य कहानियां लिखने का प्रयास कीजिए। सच्ची मित्रता। कृष्ण और सुदामा घनिष्ठ मित्र थे। संदीपन गुरु के आश्रम में दोनों साथ साथ विद्याध्ययन करते थे। दोनों खूब मन लगाकर गुरु की सेवा करते थे। गुरु की कृपा से दोनों पढ़ने में बहुत तेज थे। एक दिन हवन के लिए सूखी लकड़ियां लेने दोनों जंगल गए थे। अचानक बहुत तेज वर्षा होने लगी। काफी समय बीत गया। वर्षा बंद होने का नाम ही नहीं ले रही थी। दोनों को बहुत तेज भूख लगाई। कृष्ण वृक्ष पर चढ़कर सूखी लकड़ियां काट रहे थे। उन्होंने वृक्ष पर से ही सुदामा से पूछा कि चलते समय गुरु माता ने मार्ग में खाने के लिए कुछ दिया था? सुदामा ने झूठ बोल दिया कि गुरु माता ने मार्ग में खाने के लिए कुछ भी नहीं दिया है और वृक्ष की खोह में बैठकर गुरु माता के दिए चने अकेले खाने लगे। चने खाने पर होने वाली दांतों की आवाज को सुनकर जब कृष्ण ने पूछा कि मित्र क्या खा रहे हो, तो सुदामा ने बहुत चालाकी से बहाना बना दिया कि मैं कुछ नहीं खा रहा हूँ, अपितु ठंड के कारण मेरे दांत कटकटा रहे हैं। वर्षा बंद होने पर जब दोनों मित्र लकड़ियां लेकर गुरु के आश्रम वापस आए तो गुरु माता को यह बात ज्ञात हुई कि सारे चने सुदामा ने अकेले खा लिए और कृष्ण को दिन भर भूखा रहना पड़ा। तो उन्होंने सुदामा को दरिद्र होने का श्राप दे दिया। बड़े होने पर सुदामा दरिद्र हो गए और कृष्ण बहुत बड़े राजा बने। सुदामा भिक्षा मांगकर किसी तरह अपना और अपने परिवार का भरण पोषण करते थे। सुदामा की पत्नी ने उन्हें समझाया कि आपके मित्र कृष्ण बहुत बड़े राजा हैं, आप उनके पास जाइए, वे आपकी दरिद्रता दूर कर देंगे।
सुदामा संकोच के कारण कृष्ण के पास जाने को तैयार नहीं हो रहे थे, किंतु पत्नी के बहुत समझाने पर वे कृष्ण के पास जाने को तैयार हुए। कई दिनों की कठिन पैदल यात्रा के बाद सुदामा द्वारका पहुँचे। सुदामा की दीनहीन दशा देखकर द्वारपाल ने पहले तो उन्हें भिखारी समझा, किंतु जब सुदामा ने उन्हें बताया कि वे कृष्ण के मित्र हैं तो कृष्ण के पास सूचना देने चला गया। सुदामा के आने की सूचना मिलते ही कृष्ण अपने सारे कार्य छोड़कर नंगे पांव दौड़कर द्वार तक आए और अत्यंत आदर के साथ सुदामा को अपने महल में ले गए। सुदामा के बिवाई भरे पैरों को अपने हाथों से धोया और उनकी खूब आवभगत की। कुछ दिन द्वारका में रहने के बाद सुदामा अपने घर वापस जाने के लिए तैयार हुए तो कृष्ण ने उन्हें बहुत सारे उपहार देकर विदा किया और उनकी दरिद्रता को दूर करके उन्हें अपने से भी बड़ा राजा बना दिया। सच्चे मित्र की पहचान विपत्ति में ही होती है। सच्चे मित्र का यही धर्म है कि वह विपत्ति के समय अपने मित्र की सहायता करे। मित्र के साथ छल करने वाला व्यक्ति कभी सुखी नहीं रहता है। शेर और चूहा। किसी जंगल में बैठा शेर आराम कर रहा था। धीरे धीरे उसे नींद आने लगी। वहीं पास के बिल में एक चूहा रहता था। शेर के सो जाने पर नटखट चूहा अपने बिल से निकलकर सोए शेर के पेट पर उछल कूद करने लगा। इससे शेर की नींद टूट गई और उसने चूहे को अपने पंजे में पकड़ लिया। गुस्साया शेर चूहे को मारने ही वाला था कि चूहा रोने किड़किड़ाने लगा। रोते हुए चूहे ने शेर से अपने प्राणों की भिक्षा मांगते हुए प्रार्थना की और कहा, हे स्वामी, आप जंगल के राजा हैं, मैं आपकी प्रजा हूँ। मुझसे अपराध हुआ है यह मैं मानता हूँ, किंतु यदि आप मुझे जीवित छोड़ देंगे तो अवसर आने पर मैं अपने प्राणों की परवाह न करके आपके इस उपकार का बदला चुकाऊँगा। चूहे की प्रार्थना सुनकर शेर को दया आ गई। उसने चूहे को छोड़ दिया। चूहा खुश होकर चला गया। इस घटना के काफी दिन बीत जाने पर एक दिन एक शिकारी जंगल में आया। उसने जाल फैला दिया और वहाँ से चला गया। जाल फैले होने की बात शेर को पता न थी। वह जंगल में घूमता हुआ आया और जाल में फंस गया।
जाल में फंसा शेर अपने बचाव का कोई उपाय न देखकर जोर जोर से दहाड़ने लगा। शेर की दहाड़ सुनकर चूहा समझ गया कि शेर किसी मुसीबत में है। चूहा तुरंत अपने बिल से बाहर आया। शेर को बचाने का और कोई उपाय न देखकर वह अपने नुकीले तथा पैने दांतों से जाल कुतरने लगा और शेर जाल से बाहर निकल आया। इस प्रकार चूहे ने अपने ऊपर किए गए उपकार का बदला चुका दिया। शेर ने भी समझ लिया कि किसी को महत्वहीन नहीं मानना चाहिए। दूसरों पर दया करने का फल सदैव अच्छा ही होता है। सिद्धि मंत्र। किसी गांव में धर्मदास और रामदास नामक दो मित्र रहते थे। धर्मदास अपने सभी कार्यों को समय पर करता था। वह रोज प्रातःकाल उठकर अपने खेतों में जाता था और वहां फसल की देखभाल करता था। खेतों से लौटकर अपने अन्य सभी कार्य समय से करता था। इस कारण वह संपन्न होने लगा तथा उसकी प्रतिष्ठा भी बढ़ने लगी। इसके विपरीत रामदास आलसी था। वह देर तक सोता था। खेतों का सारा कार्य उसने नौकरों पर छोड़ रखा था। देर तक सोने तथा स्वास्थ्य का ध्यान न रखने के कारण रामदास रोगी हो गया। खेतों में मालिक के न होने के कारण नौकरों ने लापरवाही करनी शुरू कर दी। फलस्वरूप फसलों का उत्पादन कम होता गया और रामदास गरीब हो गया। एक दिन धर्मदास अपने मित्र रामदास से मिलने उसके घर गया। वहां उसने रामदास को रोगी और उदास देखकर उससे उसकी उदासी का कारण पूछा। रामदास ने बताया कि मित्र, मेरा स्वास्थ्य ठीक नहीं रहता, खेतों में फसलों का उत्पादन भी नहीं होता, जिसके कारण मेरी दशा दयनीय हो गई है। धर्मदास समझ गया कि रामदास की दयनीय दशा का कारण उसका आलस्य है। उसने मन में कुछ सोचा और रामदास से बोला, मित्र, मुझे एक महात्मा ने मंत्र बताया था जिसके कारण मैं संपन्न हो गया। यदि तुम भी वह मंत्र प्राप्त करना चाहते हो तो तुम्हें साल भर कठोर व्रत करना पड़ेगा। रामदास तपाक से बोला, मित्र, मुझे बताओ, मैं वह मंत्र प्राप्त करने के लिए कठोर व्रत करने को तैयार हूँ। धर्मदास ने समझाया कि मित्र, तुम प्रातःकाल जल्दी उठकर अपने खेतों में जाना। तुम्हारे इस व्रत के प्रभाव से महात्मा जी तुम्हारे खेतों पर आकर वह मंत्र बताएंगे जिसके फलस्वरूप तुम संपन्न हो जाओगे।
रामदास नित्य प्रातःकाल जल्दी उठकर अपने खेतों में जाने लगा, पशुओं की देखभाल करने लगा। खेतों में मालिक को देखकर नौकरों ने ठीक से काम करना प्रारंभ कर दिया। फलस्वरूप खेतों में फ़सलें लहलहाने लगी और उसके पशु भी स्वस्थ हो गए। रोज प्रातःकाल उठने और खुली हवा में टहलने के कारण उसका स्वास्थ्य भी ठीक हो गया। धीरे धीरे वह सुखी तथा संपन्न हो गया, किंतु उसे महात्मा के दर्शन नहीं हुए। एक दिन खेतों से लौटते हुए प्रसन्न रामदास को देखकर धर्मदास ने पूछा, मित्र, महात्मा जी के दर्शन हुए या नहीं? रामदास ने बताया, मित्र, महात्मा जी के मंत्र का राज अब मैं समझ गया हूँ। हमारा कर्म ही वह सिद्धि मंत्र है जो हमें प्रगति की ओर अग्रसर करता है। आलस्य मनुष्य का सबसे बड़ा शत्रु है। संगति का असर। भार्गव बहुत ही तेज और बुद्धिमान छात्र था। वह हमेशा अपनी कक्षा में प्रथम आता था। बड़ों का आदर करना, दूसरों की मदद करना उसके स्वभाव में था। सभी उसकी प्रशंसा करते थे। खेलकूद व अन्य गतिविधियों में वह बढ़ चढ़कर हिस्सा लेता था। माता पिता को भी पुत्र पर बहुत गर्व था। कुछ समय पश्चात भार्गव के कुछ नए मित्र बन गए, जिनके साथ वह घूमने और खेलने भी जाता था। उसके बाद से भार्गव में पढ़ाई के प्रति दिलचस्पी कम होने लगी। घूमने, खेलने और मित्रों के संग ज़्यादा मन लगता था। कुछ बुरी आदतें भी पड़ने लगी। धीरे धीरे प्रथम आने वाला छात्र फेल होने लगा। यह सब दुर्दशा देखकर उसके माता पिता अति चिंतित हो गए। विद्यालय से भी शिकायत मिली कि वह विद्यालय से गायब रहता है। उसके माता पिता पुत्र की बदलती आदतों से बहुत परेशान हो गए। ध्यान देने पर उन्हें यह ज्ञात हुआ कि इन सब का कारण उसके नए मित्र हैं। उन्होंने भार्गव को समझाने के लिए एक नया तरीका निकाला। उन्होंने भार्गव को बुलाकर दो टोकरे ताजे सेब मंगवाए। एक टोकरे सेब को सुरक्षित स्थान पर रखने को कहा तथा उसके बाद सड़ा हुआ सेब मंगवाया। उसे दूसरे टोकरे के सेबों के बीच रखकर दूसरी सुरक्षित जगह पर रखवा दिया।
दो दिन बाद उन्होंने भार्गव से दोनों टोकरे मंगवाए और फर्क देखने को कहा। पहले टोकरे के सेब तो पहले जैसे ही ताजे लग रहे थे, परंतु दूसरे टोकरे के सभी सेब सड़ चुके थे। भार्गव उन्हें आश्चर्य से देख रहा था। तभी उसके पिताजी ने उसे समझाया, बेटा, तुमने देखा कि एक सड़े हुए सेब ने पूरे टोकरे के सेब को खराब कर दिया। इसी तरह तुम्हारे बुरे मित्रों की संगति ने तुम्हें बिगाड़ दिया है। भार्गव को अपनी गलती समझ में आ गई। उसने अपनी भूल सुधारनी शुरू कर दी। उसने बुरे मित्रों का साथ छोड़ दिया, पढ़ाई में मन लगाना शुरू कर दिया और कक्षा में पुनः प्रथम आने लगा।